हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Otto cycle की, ठीक है। Otto cycle में pv और ts diagram कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि pv diagram और ts diagram ड्रॉ करिए किसका, Otto cycle का। और एजम्पशन की बात करें तो इनमें हम चार पांच एजम्पशन लेके चलते हैं जिनको हम क्या कहते हैं, air standard assumption, ठीक है। air standard assumption कहते हैं और Otto cycle को इसीलिए कहते हैं air standard cycle, ठीक है, क्योंकि ये जो है air standard assumption पे ही वर्क करता है, ठीक है। तो पहला एजम्पशन क्या है, एयर जो है आपका वर्किंग फ्लूइड है। दूसरा क्या है, ये जो एयर है ये आइडियल गैस की तरह बिहेव कर रहा है, ठीक है। तीसरा एजम्पशन क्या है, ideal gas equation PV is equal to M R T जो हम अप्लाई कर सकते हैं कहीं भी, ठीक है, पूरे साइकिल के थ्रू कहीं भी। चौथा एजम्पशन क्या है, mass of working fluid, mass of working fluid जो है ये कांस्टेंट है थ्रू आउट द साइकिल, ठीक है। पांचवा एजम्पशन क्या है, सी पी, सी वी, गामा और आर। सी पी आपका क्या है, specific heat at constant pressure, C V specific heat at constant volume and gamma क्या है, सी पी बाई सी वी का जो रेशियो होता है उसको हम कहते हैं गामा, ठीक है। और आर जो है आपका ये जो है गैस कांस्टेंट है। तो ये चारों जो है आपके टेम्परेचर के साथ वेरी नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पांच एजम्पशन इंपॉर्टेंट हैं आप लोगों के लिए। अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे Otto cycle में कौन-कौन से प्रोसेस होते हैं और इसका जो है pv diagram सबसे पहले देखते हैं कैसे ड्रॉ होता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इसका pv diagram ड्रॉ होता है। वाई एक्सिस पे प्रेशर होता है और एक्स एक्सिस पे होता है आपका वॉल्यूम, ठीक है। अब यहाँ से शुरू करते हैं हम क्लॉकवाइज। देखिए जो भी हमारे जो है वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइस होते हैं उनका जो एरो बनता है ये क्या होता है, क्लॉकवाइज होता है, ठीक है। तो ये आपका Otto cycle क्या है, वर्क प्रोड्यूस करता है। तो इसका जो ये साइकिल बनेगा ये क्या बनेगा, क्लॉकवाइज। देखिए एरो क्या है, क्लॉकवाइज जा रहा है, लेकिन अगर यही वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस होता तो क्या होता है, ये एंटी क्लॉकवाइज बनता, ठीक है। तो वन से टू, वन से टू आपका क्या है, रिवर्सिबल एडियाबेटिक प्रोसेस, यानी इसको कह देते हैं हम कांस्टेंट एंट्रोपी प्रोसेस या फिर आइसेंट्रोपिक प्रोसेस, ठीक है। वन से टू प्रोसेस थोड़ा सा इंक्लाइंड होगा, ठीक है। और टू से थ्री जो ये आपका प्रोसेस हो रहा है, टू से थ्री ये वाला प्रोसेस, ये होता है आपका constant volume heat addition, Q supply किया जा रहा है इस प्रोसेस के थ्रू, ठीक है। कांस्टेंट वॉल्यूम हीट एडिशन, देखिए V two is equal to V three होगा, क्योंकि ये देखिए एक ही जगह पे कट कर रहे हैं किसको, वॉल्यूम एक्सिस जो आपका है इस पे एक ही प्लेस पे कट कर रहे हैं, और ये वर्टिकल लाइन रिप्रेजेंट करता है आइसोकोरिक प्रोसेस या फिर कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस, ठीक है। थ्री से फोर आपका फिर से आपका जो है आइसेंट्रोपिक प्रोसेस है या फिर रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस भी कहीं कहीं इसको लिखा जाता है। तो रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस का मतलब ही होता है क्या, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस, मतलब इस प्रोसेस में जो है एंट्रोपी कांस्टेंट होगा, ठीक है। नेक्स्ट फोर से वन जो है ये भी आपका क्या है, कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है, और इसमें क्या है, हीट रिजेक्ट हो रहा है, ठीक है।
तो फोर से वन क्या है, constant volume heat rejection process है, और यहाँ पे heat supply Q S, Q S heat supply किया जा रहा है और यहाँ पे हीट रिजेक्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका pv diagram. अब हम बात करेंगे ts diagram का। तो ts diagram में टेम्परेचर आपका होगा वाई एक्सिस पे और एंट्रोपी जो होगी वो एक्स एक्सिस पे होगी, ठीक है। तो इसमें जो है दो आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होते हैं, तो दो वर्टिकल लाइन होंगे। ध्यान दीजिए, ये सब पॉइंट्स आप लोगों के लिए exam of point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई बार आपको जो है ग्राफ दे देता है ऐसे ही, मतलब डायग्राम बना के दे देगा, पूछेगा कि इसमें Otto cycle कौन सा है, diesel cycle कौन है, या फिर प्रोसेस वन से टू किस प्रोसेस को रिप्रेजेंट कर रहा है और प्रोसेस टू से थ्री किस प्रोसेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए वन से टू आपका क्या है, एंट्रोपी एक्सिस को एक जगह कट कर रहा है, यानी ये जो आपका है आइसेंट्रोपिक प्रोसेस है, और वर्टिकल लाइन जो है ये रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस यानी आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होता है, ठीक है। एक बार फिर से यहाँ पे छोटा सा pv diagram आपको बना के बता देता हूँ कि आपका किस तरीके से बनता है Otto cycle का pv diagram. तो यहाँ पे देखिए वन से टू आपका क्या है, कांस्टेंट एंट्रोपी यानी आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। तो वन से टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, वर्टिकल लाइन। टू से थ्री यहाँ पे जो है कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है, तो टू से थ्री यहाँ पे इंक्लाइंड लाइन हो जाएगी, ठीक है। थ्री से फोर फिर यहाँ पे देखिए ये आपका थ्री से फोर है, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस है, तो ये वर्टिकल लाइन हो जाएगी। तो ये तो आपका हो गया है Otto cycle का pv diagram. ये आपका pv diagram है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम एक्सिस पे हम इसका ग्राफ ड्रा कर रहे हैं। ये जो है ts diagram क्यों कहलाता है, इसमें वाई एक्सिस पे टेम्परेचर होता है, एक्स एक्सिस पे एंट्रोपी होती है, इस वजह से हम इसको क्या कहते हैं, ts diagram, ठीक है। Temperature entropy diagram, pressure volume diagram, दो चीज़ें आपको यहाँ पे समझ में आई। और एक point, area under the curve pv diagram, pv diagram के अंडर जो एरिया आता है वो क्या होता है, वर्क, नेटवर्क बताता है, ठीक है। ये जो है नेटवर्क बता रहा है, और ये जो है नेट हीट इंटरेक्शन कहलाता है, ठीक है। ts diagram का जो एरिया होता है वो क्या कहलाता है, नेट हीट इंटरेक्शन, और जो एरिया pv diagram के अंडर में आता है वो कहलाता है नेटवर्क इंटरेक्शन, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डेरिवेशन देखेंगे Otto cycle का, ठीक है। तो ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए यूट्यूब चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। Thank you.